कहा रॉमान का राम वण ये जुठा बोट के लिए ड्रामा करते हैं करते हैं बोटो के लिए कुछिंद बैदंग कर फिर उम्हा इस दूड्राइट है कहां चुपते फिर रहे हैं उस सांसत पे कारवाई नहीं हो पा रहा है तो जस्टिस बोड़ा की जो 1993 की रिपोर्ट थी कि राजनिती और माफिया का गटजोर इस देश को बरबाद कर देगा और राजनिती चंदा जो चुपके से राजनिती पार्टी को दी जा रहे हैं वो ने लिस्ट में देखा 302 तक के कैसा उसमें 302, 506, 504 कितने मुकर्म उसमें दर जाएं एक सांसत जो पुड़े देश में आज सरकार के खिलाब मैलाओं का उबाल मचा हुआ है लेकिन मौजूदास वक्त में जब मोधी सरकार मोधी जी कहते है 56 एक सांसत से इतने डर गए मो पूरा दोंगा उपी कही संसत अच्छा बार का संसत कहां योगी पापा ये पैलवान थे अपनी अकल बादी से बचें ये पूरी तरह से शाजिस्서 की गई है अखिर सरकार को हारा exhibited डर डिय जू लगता है ितने डर पोग है पुलिस को नहीं आना चाहिए था यह तो अपने आतम सम्मान की लडाई के लिए बैठी है यह बहुत बड़ा जन्द सहलाब यहां होगा किसानों से बड़ा होगा क्योंकि यह बेटियों के आतम सम्मान की बात है कोई बरदाश्ट करने वाला नहीं इस बात उन्हें गार को ग तो कल जो प्रोटेस्ट होना था वहाँ लड़कियों के लड़की के पैर तूट गए हैं मेरे वहाँ भी लड़कियों को मारा गया किसान आंदोलन की वो रात याद है आपको जिस रात गाजीपुर बॉर्डर पे राकेस चिकेत को गिरफतार करने के लिए उस आंदोलन को खतम करने के लिए क्या क्या शडियन्त रचे गए थे और किस तरह से गोदी मीडिया उस रात मजे ले रही थी किस तरह से वो सोच र महिलाओं के साथ हाथा पाई हुई पुलिस के साथ जड़ब हुई उनकी और मामला था कि जो रात में बारिश हुई थी जिन में उसके लिए चार पाई उनके पास पहुचाई जा रहे थी जिसके बिरोध हो रहा था जैसे सुनने में आया लेकिन जब उसकी वीडियो भाइरल हुई है तो आप देखेंगे कि किस तरह से आज जंतर मंतर पे उनके महिला पहलवानों का समर्थन में ये सैलाव उमर पड़ा है और ये सैलाव ये फिर उसी रात की याद दिलाता है जिस तरह से बार्डर पे गाजी पुर बार्डर पे किसान आंदोनल को खतम करने की एक सा किया लग रहा है आपको कि किस तरह से उस रात को किसान आंदोन करने की साजी स्रची गई थी और टिकेट साब को गिरफदार करने की कोशिश की गई थी गाजी पुर बॉर्डर की वो बात अगले दिन पूरी जैंस आलाव पहुंच गई थी किसान आंदोनल में किसानों का कोशिश की जाती है अब जनता के सामने तो पूरा खुला खेल लई है देखिए ऐसा है धर्ती हिल गई धर्ती जो है न हिल गई आस्मान रोने लगा ऐसी कुरिक्त्य, ऐसी देनिय घटना रात के समय हो रही है उन डेविए पर जो तीन देविए यहां बैठी है ऐसा घोर अन् लेकिन ये पैलवान थे अपनी अकलमंदी से बचें ये पूरी तरह से शाजिश की गई है आखिर सरकार को हर आवाद से डर चू लगता है इतनी डर पोक है ये सरकार सरकार पूरी तरह से डर गई है पूरा देश हिल गया है रात की इस घटना से और आदमी गिरिफतार क्यों किया गया उस आदमी को रात को गिरिफतार करना चाहिए था यहां नहीं आना चाहिए था उस आदमी के घर पे जाकर दविश जेनी चाहिए उसको गिरिफतार करना चाहिए था ब्रिज मोशन को गिरिफतार करना चाहिए था यहां पुलिस को नहीं आना चाहिए था यह तो पूरे देश में आहाकार मच चुका है पूरे किसान जो है लोग जिसने भी जातियों के लोग है सब चल चुके अपने घरों से निकल चुके हैं यह बहुत बड़ा जन सहलाब यहाँ होगा किसानों से बड़ा होगा क्योंकि यह बेटियों के आत्म समान की बात है कोई बरदाश करने वाला नहीं इस बात को 1993 में जस्टिस वोरा ने एक रिपोर्ट दी थी कि किस तरह से राजनिती और माफिया का गट जोर चल रहा है उन्होंने कहा था कि इस देश को परवाद करते कि यह राजनिती में राजनिती का और माफियाओं का गट जोर वही गट जोर आज खुले आँखों से जनता देख जिस पे 38-38 मुकदमे जो लिस्ट के नाम से जो लिखी थे हैं उसका जिकर है पता नहीं कि इतने मुकदमे और हो सकते थे आज उन माफियाओं के साथ सरकार खड़ी नजर नहीं आ रही है तो रिपोर्ट सही थी ना बेलकुल रिपोर्ट ठीक थी वह माफियों के साथ है सरकार मैं एक नाम और जोड़ना चाएता हूँ अदोग पती भी इनके साथ है माफिया माफिया गोदी मीडिया इनके साथ अदोग पती भी हैं जो उनके पीछे बद्राब करने बेलेगे हुए हैं लेकिन ये देख लिए ये देश की बात है ये देश का गोरव यहां बैठा है पूरे देश के गोरव की बेटिये यहां बैठी है अपने आत्म सम्मान के लिए देश के आत्म सम्मान के लिए यहां बैठी है हम जुकने नहीं देंगे क्या कुछ भी हो उस सक्स को रात को इनको उनको गिरिफतार करना चाहिए था गुलेगार को गिरिफतार करना चाहिए था जिन्होंने कंपेंड कराई आप उनके यहां आगे कितने शर्म की बात है यहां लड़कियों को मारा गया लड़कियों को मारा गया यूनिवस्टी में यह इससे बड़ा और आप क्या कहेंगे इससे बड़ा और गुनेगार या गुना क्या कहेंगे इससे बड़ा गुना क कोई सरकार निये सरा सरकार पूरी तरह से गुनेगार है वह ऐसी गंदी सरकार हमने 70 सालों में नहीं देखी इतनी गंदी सरकार हमने 70 सालों में नहीं देखी सर लेकिन एक बताओ कि एक भूसान सिंग जितमें इतने केस हो टाडा का केस हो चाहे दाउत के साथ अब उसके संबं केस हो तो राजनीती क्या माफियाओं का गुलाम बनके रह गई है सैर पास को तो एक आपने बताया पास को आपने लिस्ट में देखा 302 तक के कैसा उसमें 302 506 504 कितने मुकर्मों उसमें दर जाए 507 हत्या करने की कोशि 302 हत्या के ऐसी ऐसी संगीन दाहराये हैं और यह खुल मचा हुआ है लेकिन मौजूदास वक्त में जब मोधी सरकार मोधी जी कहते है छपन एंची एक सांसत के से इतने डर गए मोधी जिसको हटा नहीं पार है ओ योगी बाबा कहा योगी बाबा का बल्दोजर कहा है जो उनुका पराधियों को खतम कर दूंगा जोगी बाबा त आते इक भी प्रस्थाचारी नहीं कहा पराहि है प्रस्थाचारी इतने मकद में जो आंसान बेटी जो खोन पर सीन ना पाके मुझदूर के घट से चलतीया जोड़ी आज रोड पे बारा दिन से कोई सुनने वारा है कहा है अनुमान कहा है राम कहा है राम नमी वाले ये के लिए बोटो के लिए कदि इंदु-मुसल्मान गदी महावली कदी बजरंग बली कदी गीता जनती क्या बेटियों की याद नहीं है ने पानी पस्ते नारा दियता चोधा दोजार 14 चोधा को मोधी जी ने बेटी पड़ा वेटी पुचा रहा हुआ और हनुमान जी वह थे देखे यह एक है गिर्गट होती ईह गिर्गट रंग बदलती है कई तरह के रंग बदलती है यह सरकार गिर्गड कि तरह है बेटी बड़ाओ बेटी बचाओ का नारा यह बंद नहीं लगाना चाहिए हमे की बेटी बचाओ EVium मशीन हटाओ इवियम मशीन हटाओ इवियम मशीन हटाओ इवियम मशीन हटाओ बेटी बचाओ ये देश का दुरुबाग्य है election commission सुनो बहरे मत बनो आँखों पे पटी मत बनो इवियम का सफाया करो बैलेट पेपर पे चुनाव कर आओ बैलेट पेपर पे चुनाव कर आओ बैलेट पेपर पे चुनाव कर आओ देश में रोजी रोटी की तो लड़ाई बहुत चलती थी लेकिन अब तो बेटी इज़त की लड़ाई है यह तो आत्म समान की लड़ाई है धरती रो रही है आसम मच गया है पूरे देश में आक्रोस है लेकिन उस आदमी की रशूक आप देश सकते हैं प्रजभूशन सरन सिंग की एक सांसत की वज़ा से 56 इंची का सीना जो अपने आपको कहते थे कहां छुपते फिर रहे हैं उस सांसत पे कारवाई नहीं हो पा रहा है तो जस्टिस बोड आटका के अंदर में 2018 के पेक्षा में कम से कम 9000 गुमनाम चंदा आया है 910 करोर रुपे का चंदा करीब करीब जो 110 या 115 करोर का चंदा 2018 में मिला था वो 910 करोर का चंदा सिर्फ जब इलेक्टरल बॉंड के थूर दिया गया यानि कि गुमनाम और वो किस पार्टी को दिया गया यह भी आप जानते हैं भी खुरासा होगा 80% से जारा BJP को गया होगा वो कौन लोग हैं जो इतने बड़े पैसे राजनितिक पार्टी को फंड कर रहे हैं और एक पार्टी को और जैसा काम तब भी यौन सोसन जैसा काम तब भी उन पर कारवाई नहीं होती है बेशक पूरी देश की महिला आज सरकार के खिलाफ है लेकि सरकार को फरक नहीं पर रही है यह खुली नजरों से आप देख सकते हैं तो माफियाओं का क्या रोल है इस राजनिती में आपके साम नहीं है नमस्कार